Box office के किंग शाहरुख खान एक बार फिर से अपने आप को किंग साबित करने वाले हैं अपनी अपकमिंग फ़िल्म Pathan से। यूँ तो वे चार साल से बॉक्स ऑफ़िस से दूरी बनाए हुए थे, लेकिन इस दूरी का इंतज़ार वो Pathan के साथ खत्म करने वाले हैं। अनुमान लगाया जा रहा है कि Pathan box office पर तूफ़ान लाने वाला है। ट्रेड पंडितों के मुताबिक Pathan पहले दिन इंडिया में पचास करोड़ का कारोबार कर सकती है। वहीं वीकेंड तक फ़िल्म ढाई करोड़ तक कमा सकती है। फ़िल्म में अगर थोड़ा सा भी क्वालिटी या कंटेंट हुआ तब। सिद्धार्थ आनंद की फ़िल्में हमेशा से एंटरटेनिंग होती आई है। बेशक अगर क्रिटिक्स उनकी फ़िल्मों को उतना ना सराहे, पर फैंस उनकी फ़िल्मों का एक्शन और विजुअल्स काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करती है। वहीं शाहरुख खान के साथ उनका पहली बार काम करना और ज़बरदस्त टीजर और ट्रेलर से तो यही लग रहा है कि फ़िल्म कंप्लीट पैकेज साबित हो सकता है। शाहरुख खान की बात करें तो उनकी आखिरी हिट फ़िल्म रईस थी, जो प्रॉफिटेबल तो थी, पर शाहरुख खान के स्टैंडर्ड जितनी बड़ी हिट नहीं थी। इसके बाद उन्होंने जब हैरी मेट सेजल और ज़ीरो जैसी खराब फ़िल्में की, ज़ीरो जैसी बड़ी बजट की फ़िल्मों के फ्लॉप होने के बाद उन्हें तगड़ा झटका लगा। इसके बाद उन्होंने फ़िल्मों से कुछ सालों तक का ब्रेक ले लिया, लेकिन Pathan के साथ उनके कमबैक ने माहौल को गर्मा दिया है। फ़िल्म की एडवांस बुकिंग ने उनको क्रिटिसाइज करने वालों और उनके हेटर्स के मुँह पर ताला लगा दिया है। बिना कोई मेजर फ़िल्म के प्रमोशन के ही उनकी फ़िल्म की एडवांस बुकिंग से उन्हें कई रिकॉर्ड्स तोड़ डाले। माना जा रहा था कि Pathan की एडवांस बुकिंग चार लाख टिकटों के आसपास होगी। इतनी ही टिकटें वॉर मूवी ने भी बेची थी, लेकिन Pathan ने ना सिर्फ़ वॉर के चार लाख, बल्कि के जी एफ़ चैप्टर टू के पाँच लाख और बाहुबली टू के साढ़े छह लाख टिकटों का भी रिकॉर्ड तोड़ डाला है। बताया जा रहा है कि Pathan एडवांस बुकिंग में नौ से दस लाख तक का आंकड़ा छू सकती है। ये शाहरुख खान और यशराज फ़िल्म की ओर से बॉलीवुड के लिए बड़ी राहत है, क्योंकि काफ़ी समय से बॉक्स ऑफ़िस पर बॉलीवुड की ओर से कोई बड़ी फ़िल्में नहीं आई थी, जो बाहुबली और के जी एफ़ टू के रिकॉर्ड को टक्कर दे पाए। लेकिन Pathan की एडवांस बुकिंग ने बॉलीवुड की उम्मीदें जगा दी। वहीं शाहरुख खान के फैंस ने इस मूवी को ग्रैंड बनाने में बड़ा योगदान दिया है। रही बात बॉयकॉट गैंग की तो अभी तक उनकी बोलती बंद है। अब बाकी बातें फ़िल्म का ओवरऑल कलेक्शन ही बता पाएँगी। गाइस, ऐसे ही सभी लेटेस्ट न्यूज़ एंड अपडेट्स के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।